इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे एबीसीए टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले फर्स्ट मैच के बारे में। दोस्तों आज का फर्स्ट मैच बीजीई और दोस्तों EMN टीम के बीच खेला जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों यह मैच रात के 12 बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर रहा हूं। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का स्टैट्स भी जानने को मिलेगा और दोस्तों स्टैट्स को ध्यान में रख के आप इस मैच में किस तरह से स्मॉल लीग का टीम बनाओगे और किस तरह से दोस्तों ग्रैंड लीग में प्लेयर को रोटेट करोगे, सभी को दोस्तों आपको एक वीडियो में जानने को मिलेगा। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा वॉच करना। और जानते हो भाई लोग, यदि आपको वीडियो में कहीं भी प्रॉब्लम आता भी है ना तो नीचे दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस मैच से रिलेटेड दोस्तों जो भी मैं अभी आपको फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस टीम में से कोई प्लेयर नहीं खेलता है और साथ ही साथ दोस्तों मेरे को कोई प्लेयर को अपडेट करना पड़ता है टॉस को ध्यान में रख के, तो मैं दोस्तों फिर से इस मैच का फाइनल और दोस्तों अपडेटेड कॉम्बिनेशन आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए और जो भी मैं फाइनल और दोस्तों अपडेटेड कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूं उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और दोस्तों आप विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। क्योंकि हम लोग का दोस्तों जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का नेक्स्ट मैच का रहेगा, जो दोस्तों जेएनटी और दोस्तों सीओएस टीम के बीच खेला जाएगा। तो बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग बीजी और दोस्तों EMN के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आइएगा तो दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा जे वार्ड। जे वार्ड का दोस्तों देखो 56% सिलेक्शन है, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे इस मैच में, because बहुत ही नीचे बैटिंग करने आते हैं और मैक्सिमम मैच में दोस्तों जानते हो आपको बैटिंग करने आते ही नहीं है। अभी तक टूर्नामेंट में ही देखो तो तीन मैच खेले जिसमें दोस्तों दो मैच में तो इन्होंने बैटिंग किया ही नहीं है और एक मैच में बैटिंग करने आए थे तो आपको दस रन स्कोर किए थे। तो ऐसे प्लेयर को दोस्तों यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ जीएल में करना, और वो भी दोस्तों ऐसे कॉम्बिनेशन में करना जिसमें दोस्तों आप क्या करोगे इनके टीम के दोस्तों टॉप ऑर्डर बैट्समैन को ड्रॉप करना, तभी दोस्तों इनका चांस आएगा बैटिंग का तो आपको स्कोर करके देंगे। अदरवाइज दोस्तों आज के मैच में आप के पीटमैन को ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में, because सभी मैच में दोस्तों ये फर्स्ट राउंड बैटिंग भी करने आएंगे और एक अच्छे दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन भी है। इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों पैंतीस रन स्कोर भी किए हैं। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में के स्कॉट मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है जितना भी कॉम्बिनेशन बना रहे हो आज के मैच में, सभी कॉम्बिनेशन में आप ट्राई कर सकते हो, बिकॉज एक ऑलराउंडर प्लेयर है जो दोस्तों आपको सभी मैच में ओपन बैटिंग भी करने आएंगे और साथ ही साथ आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी करते हैं। इस टूर्नामेंट में ही देखो तो तीन मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 45 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों तीन मैच में बॉलिंग से आपको चार ओवर बॉलिंग की और एक विकेट प्रोवाइड किया है, तो ड्रॉप नहीं कीजिएगा। फिर दोस्तों आप नीचे आइएगा तो नीचे दोस्तों आपको ए मार्टिन का ऑप्शन मिलेगा। ए मार्टिन का दोस्तों ध्यान रखना, लास्ट मैच ये नहीं खेल रहे थे, ठीक ना। यदि दोस्तों नहीं खेले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट यदि खेल जाए तो हम लोग ड्रॉप नहीं करेंगे। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करेंगे, बिकॉज दोस्तों ये भी एक ऑलराउंडर प्लेयर है, परफॉर्मेंस इनका भी काफी अच्छा रहा है। अभी तक दो ही मैच खेले बट आपको बैटिंग से 45 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों बॉलिंग से दो मैच में आपको दो विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों इस प्लेयर पे। राइट नाउ दोस्तों आप नीचे से टी विलियम्स को ट्राई कर सकते हो। इस टूर्नामेंट के देखो तो एक बहुत ही दोस्तों बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर है जो दोस्तों आपको सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग भी प्रोवाइड करते हैं और दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है और साथ ही साथ एक हार्ड हिटर दोस्तों बैट्समैन भी है। सभी मैच में आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग भी करने आ जाते हैं। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक टूर्नामेंट में तीन मैच खेले हैं जिसमें आपको बैटिंग से 59 रन स्कोर किए और बॉलिंग से दोस्तों आपको तीन मैच में चार विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं, तो ड्रॉप नहीं कीजिएगा। फिर नीचे आएगा आपको एम तोंगे का ऑप्शन मिलेगा। तोंगे दोस्तों लास्ट मैच में चोटिल हो गए थे, तो राइट नाउ मुझे नहीं लगता है कि यह मैच खेलेंगे, बट ध्यान रखना यदि खेल जाए तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बॉलर है जो दोस्तों आपको सभी मैच में एक ओवर तो डेफिनेटली बॉलिंग करते हैं। परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है, अभी तक तीन मैच खेले जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए और तीन ओवर बॉलिंग की है। तो आप ऐसे प्लेयर को दोस्तों देखो स्मॉल लीग में ट्राई नहीं करना चाहते हो मत करना, बट हाँ मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में तो जरूर आपके टीम में होने चाहिए, आप रोटेट कर सकते हो। राइट नाउ दोस्तों मैं इन्हें टीम में नहीं रख रहा हूं क्योंकि अभी फाइनल नहीं है कि आज के मैच ये खेलेंगे कि नहीं। आएगा दोस्तों तो आपको एम फ्रांसिस का ऑप्शन मिलेगा। एम फ्रांसिस दोस्तों देखो उतने इंपॉर्टेंट ऑप्शन नहीं रहेंगे आज के मैच में, बिकॉज दोस्तों इस टाइप के प्लेयर ना आपको किसी मैच में बॉलिंग करते हैं तो एक ओवर बॉलिंग करते हैं और किसी मैच में बॉलिंग ही नहीं करते। दो ओवर तो दोस्तों आप उम्मीद भी मत रखना, बिकॉज इस टूर्नामेंट में ही देखो ना अभी तक दो मैच खेले हैं जिसमें आपको एक ओवर बॉलिंग की और एक विकेट प्रोवाइड किए है। तो आप क्या करोगे दोस्तों ध्यान रखना, मैं जो आपको ट्रिक बता रहा हूँ राइट नाउ आप टीम में रख लो, लेकिन जो मैंने ऊपर आपको ऑप्शन बताया यदि एम तोंगे खेलते तो हम लोग डायरेक्ट इन्हें ड्रॉप करेंगे और इन्हें पिक कर लेंगे, ठीक ना। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको एस फोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ध्यान रखना ग्रैंड लीग में ट्राई करना, ठीक ना। स्मॉल लीग में आप इन्हें ड्रॉप करके चल सकते हो बिकॉज परफॉर्मेंस इनका अभी तक टूर्नामेंट में कुछ खास नहीं रहा है और साथ ही साथ 2022 में इनका टी ट्वेंटी में भी डोमेस्टिक में उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं था। इस टूर्नामेंट में देखो तो तीन मैच खेले और आपको अठारह रन स्कोर किए, और वो भी दोस्तों मैं ग्रैंड लीग में जानते हो क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों सभी मैच में ओपन बैटिंग करने आ जाते हैं, तो आप इन्हें दोस्तों एक दो कॉम्बिनेशन में एम फ्रांसिस की जगह ट्राई कर सकते हो। फिर नीचे आएगा आपको टी बेंजामिन का ऑप्शन मिलेगा। टी बेंजामिन भी दोस्तों लास्ट मैच खेल नहीं रहे थे, अदरवाइज परफॉर्मेंस देखें तो इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेले जिसमें एक मैच में तो बैटिंग ही नहीं किए थे, दो मैच में बैटिंग करने आए थे तो आपको 24 रन स्कोर किए थे। बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा फर्स्ट ऑप्शन आपको जे तांजे का मिलेगा। जे तांजे दोस्तों ध्यान रखना आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे और स्पेशली दोस्तों स्मॉल लीग में ये आपको दोस्तों ओवर नंबर वन और दोस्तों ओवर नंबर नाइन बॉलिंग करते हैं, जो दोस्तों टी टेन के मैच में सबसे बेस्ट ओवर होता है जहां पे विकेट मिलने का चांस रहता है।
अभी तक परफॉर्मेंस देखें तो तीन मैच खेले और आपको एक विकेट प्रोवाइड किया और पांच ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। फिर नीचे आएगा दोस्तों आपको जे जोसफ का ऑप्शन मिलेगा। जोसफ भी दोस्तों एक अच्छे बॉलर है, लेकिन इन्हें भी विकेट कम मिलता है, लेकिन हाँ आपको बॉलिंग जरूर करते हैं। अभी तक तीन मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें इन्हें एक ही विकेट मिला है, बट तीन मैच में आपको चार ओवर बॉलिंग किए हैं। और लास्ट मैच में दोस्तों एक और चीज मैं ऐड कर दूं, सेकेंड राउंड ही बैटिंग करने आ गए थे और आपको दोस्तों एक रन स्कोर किए थे और नोट आउट रह गए थे। तो ऐसे प्लेयर दोस्तों आप टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अब टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करने आ रहे हैं और बॉलिंग तो परे से कर ही रहे थे। फिर नीचे आएगा आपको लॉन फील्ड का ऑप्शन मिलेगा। लॉन फील्ड दोस्तों ध्यान रखना लास्ट दो मैच से खेल नहीं रहे है चोट की वजह से। यदि दोस्तों आज के मैच में ये खेलते हैं तो हम लोग डायरेक्ट इन्हें टीम में पिक करेंगे in place of J Joseph. यदि नहीं खेले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। परफॉर्मेंस देखें तो इस टूर्नामेंट में सिर्फ एक मैच खेले थे जिसमें इन्होंने 49 रन स्कोर किए थे। और इंपॉर्टेंट दोस्तों इसलिए नहीं हो जाते क्योंकि दोस्तों इन्होंने स्कोर किया था, इसलिए हो जाते क्योंकि दोस्तों ये ओपन बैटिंग किए थे उस मैच में, ठीक ना।
नीचे दोस्तों आपको के पीटमैन का ऑप्शन मिलेगा।
के पिटमैन का देखो सिलेक्शन परसेंटेज कम जा रहा है, बट दोस्तों इन्होंने अभी तक टूर्नामेंट में जितना भी मैच खेला है सभी मैच में दो ओवर आपको बॉलिंग की है। तीन मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किया और तीन मैच में आपको छह ओवर बॉलिंग किए। और ऐसे प्लेयर का दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज कम है, बट आपके लिए कभी भी गेम चेंजर बन सकते हैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। और स्पेशली दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा तब ट्राई करना जब दोस्तों बीएजी की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है। राइट now दोस्तों मैं नीचे से अपने टीम में टी थॉमस को रख रहा हूँ। देखो सिलेक्शन परसेंटेज पचास है, लेकिन जानते हो दोस्तों इसका सिलेक्शन परसेंटेज नाइन्टी होना चाहिए क्योंकि इन्होंने बहुत ही अच्छा बॉलिंग किया है। अभी तक तीन मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें दोस्तों आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए। और ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि हमेशा दोस्तों आपको टेन नंबर ओवर बॉलिंग करने आते हैं, जहां पे दोस्तों सबसे ज़्यादा विकेट मिलने का चांस रहता है। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा यार आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रख लो। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में आइएगा दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा जी तोंगे का। जी तोंगे का दोस्तों देखो नाम इनका भले आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख रहा है, लेकिन कंफ्यूज मत होना क्योंकि देखो आपको ये बॉलिंग से मे बी बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, लेकिन हाँ एक अच्छे दोस्तों बैट्समैन है। सभी मैच में दोस्तों ओपन बैटिंग करने आते हैं, इसलिए आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे और परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रहा है। अभी तक तीन मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों बैटिंग से 58 रन स्कोर किए। बॉलिंग से देखें तो सिर्फ और सिर्फ तीन मैच में एक ओवर बॉलिंग की है, बट आप टीम में रख सकते हो। फिर नीचे आएगा जे जेम्स का ऑप्शन मिलेगा। जे जेम्स दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक एक ही मैच खेले, चोट की वजह से दोस्तों लास्ट दो मैच नहीं खेल रहे थे, बट एक अच्छे बॉलर है जो दोस्तों ध्यान रखना सीपीएल तक भी खेल चुके हैं। इस टूर्नामेंट में एक मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किए थे। यदि खेलते तो हम लोग जरूर इन्हें टीम में ट्राई करेंगे, अदरवाइज दोस्तों आप नीचे से सी वाल्स को टीम में रखना, एक दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है और इस टूर्नामेंट में बॉलिंग भी सुपर्ब कर रहे हैं। अभी तक तीन मैच ही खेले टूर्नामेंट में, बट दोस्तों आपको तीन मैच में देखो तो पांच विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करते हैं। आपको दोस्तों एक ओवर ओवर नंबर फोर और दोस्तों ओवर नंबर टेन बॉलिंग करते हुए दिखेंगे BGE के लिए, तो आप टीम में डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो।
नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको आर हेनरी का ऑप्शन मिलेगा। आर हेनरी दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से चौदह रन स्कोर किए और तीन मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से एक ओवर बॉलिंग किए और एक विकेट प्रोवाइड किए। तो ऐसे प्लेयर को दोस्तों आप क्या करोगे, स्मॉल लीग से ड्रॉप करके चलना। आपको ट्राई ही करना हो तो सिर्फ और सिर्फ जीएल में करना, क्योंकि देखो बैटिंग तो एक उतना अच्छा इनका नहीं रहता है, साथ ही साथ बॉलिंग दोस्तों कंप्लीट नहीं कर रहा है। देखो तो तीन मैच में सिर्फ और सिर्फ एक ही ओवर बॉलिंग की है, तो ऐसे प्लेयर पे दोस्तों आप रिस्क ले सकते हो स्मॉल लीग में। उससे बेटर दोस्तों आप नीचे से ए जो सबको रखो ना टीम में, आपको जितना भी टीम बना रहे हो सभी में रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिकॉज दोस्तों इस टूर्नामेंट में इनका जो परफॉर्मेंस रहा है सुपर्ब रहा है। अभी तक सिर्फ तीन मैच ही खेले जिसमें आपको चार विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और तीन मैच में सबसे इंपॉर्टेंट छह ओवर बॉलिंग की है। डैट मीन सभी मैच में दो ओवर बॉलिंग करते हैं, तो ऐसे प्लेयर को तो ड्रॉप करना ही नहीं है। फिर नीचे आएगा दोस्तों आपको टीम मानसून का ऑप्शन मिलेगा। इस प्लेयर का भी दोस्तों देखो सिलेक्शन परसेंटेज काफी कम है, बट इन्होंने भी परफॉर्मेंस अच्छा किया है। अभी तक टोटल इन्होंने तीन मैच खेला है इस टूर्नामेंट में जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए हुए हैं और तीन मैच में दोस्तों आपको ओवर देखो तो तीन ओवर बॉलिंग किए, डैट मीन सभी मैच में एक ओवर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। फिर नीचे आएगा मैकांजी। मैकांजी भी दोस्तों एक बहुत अच्छे स्पिन बॉलर है, सिलेक्शन परसेंटेज काफी कम जा रहा है बट प्लेयर अच्छा है, आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रोटेट कर सकते हो। अभी तक परफॉर्मेंस देखें तो तीन मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किया और चार ओवर बॉलिंग किए, डैट मीन सभी मैच में आपको बॉलिंग करते हैं, तो ऐसे प्लेयर पे दोस्तों आप रिस्क ले सकते हो। राइट नाउ दोस्तों आपको क्या करना है, यदि दोस्तों EMN की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप मेकांजी को टीम में रख लेना, और यदि दोस्तों BGE की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो आप ऊपर से टीम मानसून को ट्राई कर सकते हो।
फिर दोस्तों आपको बॉलिंग सेक्शन में लास्ट ऑप्शन मिलेगा सीमेन का। सीमेन दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैच खेले जिसमें दोस्तों इन्हें विकेट नहीं मिला है और तीन मैच में आपको तीन ओवर बॉलिंग की है। अब बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों मेरे जो कैप्टन होंगे टी विलियम्स होंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं के स्काउट के साथ जा रहा हूँ। मैंने दोस्तों इन्हें क्यों चूज किया, बिकॉज दोस्तों टी विलियम्स आपको दो ओवर बॉलिंग भी करेंगे और साथ ही साथ टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करने आते हैं और इस टूर्नामेंट में काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी रहा है। और सेम चीज दोस्तों के स्काउट के साथ, ये भी दोस्तों आपको सभी मैच में ओपन बैटिंग करेंगे और आपको दो ओवर बॉलिंग करेंगे। यदि आप दोस्तों ग्रैंड लीग खेल रहे हो इस मैच में तो अदर प्लेयर पे आप रिस्क ले सकते हो। जैसे आप नीचे आओगे तो आपको टी थॉमस का ऑप्शन मिलेगा। टी थॉमस दोस्तों ध्यान रखना डेथ में बॉलिंग करते हैं और इस टूर्नामेंट में काफी अच्छा इन्होंने बॉलिंग किया है और आपको विकेट प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप इन्हें वाइस कैप्टन कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। फिर आप दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो बॉलिंग सेक्शन में सी वाल्स एक बहुत ही अच्छे ऑप्शन है, जिन्हें दोस्तों आज के मैच में आप ग्रैंड लीग में कैप्टन भी कर सकते हो, क्योंकि इस टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस इनका काफी अच्छा रहा है यदि आप दोस्तों अदर प्लेयर से कंपेयर करोगे तो। और वहीं दोस्तों लास्ट ऑप्शन में आपको ए जोसफ का भी मिलेगा, जिन्हें दोस्तों आप वाइस कैप्टन कर सकते हो आज के मैच में। स्मॉल लीग में मत करना, बट हाँ जीएल में, मिनी जीएल में कर सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है दोस्तों इस मैच से रिलेटेड। और टॉस के बाद दोस्तों यदि जो जो न्यू प्लेयर है यदि खेलते हैं तो मैं डेफिनेटली इसमें चेंजेस करूंगा। जैसा मैंने आपको बताया था बैटिंग सेक्शन से ए मार्टिन खेलेंगे तो हम लोग डायरेक्ट ए फ्रांस को ड्रॉप करके
उन्हें टीम में रख लेंगे। तो दोस्तों इस मैच का जो मेरा फाइनल और अपडेटेड कॉम्बिनेशन रहेगा वो दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा। अभी दोस्तों आप क्या करो, इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखना, ठीक ना। और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूँ टॉस होने के बाद, उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और दोस्तों आप विन करना। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। क्योंकि हम लोग का दोस्तों जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का आज का दोस्तों मैच नंबर टू का रहने वाला है, तो बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.